Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम बनाने जा रहे हैं आती है पर रेस्टोरेंट वाला टेस्ट इसमें नहीं आता है, तो हम रेस्टोरेंट में ही जाके इसका आनंद लेते हैं। तो चलिए फिर रेस्टोरेंट वाला टेस्ट इसमें आज हम लाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने तीन प्रकार की दालें ली है, थोड़ी सी मूंग दाल, थोड़ी सी चना दाल और थोड़ी सी तूर दाल। तीनों को मैंने आधे घंटे के लिए भिगो के रखा था। भीगने के बाद मैंने कुकर के अंदर इसे डाल दिया है, धो के अच्छे से डाल देना है। फिर दो ग्लास मैंने इसमें पानी डाला है। दाल डालने के बाद मैंने इसके अंदर आधा छोटा चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच ही हल्दी डाली है और फिर मैंने ढक्कन लगा के तीन सीटी ले ली है। फ्रेंड्स, आप अपने घर के कुकर की कैपेसिटी के अनुसार सीटी, जैसे सीटी आने के बाद मैंने इसे गैस से नीचे रख दिया है ताकि ये ठंडा हो जाए। फिर अब आती है बारी तड़का लगाने की। तो फ्रेंड्स, daal fry बना रहे हैं तो उसमें तड़का तो लगना ज़रूरी है। फिर मैंने छोटी सी कढ़ाई के अंदर पाँच छोटे चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद मैंने इसमें जीरा डाला है और फिर थोड़ी सी डाली है हींग। हींग और जीरा चटक जाने के बाद मैंने खड़े मसाले डाले हैं, सूखी लाल मिर्च, दालचीनी का टुकड़ा और काली मिर्च और लौंग, इस तरह के खड़े मसाले डाले हैं। फिर मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट डाला है, एक एक चम्मच दोनों डाल दिए हैं और बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाली है और बारीक कटे हुए ही प्याज डाले हैं। तड़का लगा रहे हैं तो सुपर टेस्टी तो होना ही चाहिए तड़का। फिर अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। अच्छे से गोल्डन होने के बाद मैंने कसूरी मेथी डाली है। फिर से इसे आधा मिनट पका लिया है और फिर मैंने आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और दो छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाले हैं। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाले कम या ज़्यादा रखें। फिर थोड़ा सा धनिया डाला है, धनिया पाउडर, और फिर थोड़ा सा मैंने वाइट मिर्च पाउडर डाला है, लगभग आधा छोटा चम्मच, और थोड़ा सा ही मैंने इसमें नमक डाला है, आधा छोटा चम्मच, और अच्छे से मसाले को मिक्स कर लिया है। इसी मसाले से रेस्टोरेंट वाली या ढाबे वाली दाल परफेक्ट और टेस्टी बनती है। फिर थोड़ी सी मैंने सिलबट्टे पे बनी हुई चटनी डाली है, लाल मिर्च की जो चटनी होती है वो ही डाली है। बारीक कटे टमाटर डाले हैं। अच्छे से इसे ऑयल रिलीज करने तक मैंने मसाले को पका लिया है। फिर इधर हमारा कुकर भी अच्छे से ठंडा हो चुका है, तो मैंने इसे भी खोल के देख लिया है कि हमारी दाल पकी है या नहीं पकी। तो अच्छे से दाल भी पक चुकी है। इधर हमारा मसाला भी अच्छे से पक चुका है, इसने भी ऑयल रिलीज कर दिया है, तो दोनों हमारे तैयार है। फिर मैंने मसाला पका हुआ दाल के अंदर डाल दिया है, मतलब कुकर के अंदर डाल दिया है इस तरह से। फिर इसे थोड़ा सा मैंने गैस के ऊपर वापस रखा है ताकि मसाला और थोड़ा सा पक जाए, दाल के अंदर इसका सुपर टेस्ट आए। फिर कुकर को गैस पे रखने के बाद सारा मसाला इसके अंदर डाल दिया है और कढ़ाई के अंदर जो चिपका हुआ मसाला था थोड़ी सी दाल इस तरह से लेके इस पे घुमा के मैंने डाल दिया है। एक बार तड़का लगने के बाद मैंने दूसरी बार और तड़का लगाया है। तो इस तरह से मैंने थोड़ा सा ऑयल गरम करा है, मतलब दो छोटे चम्मच ऑयल गरम कर लेना है और उसके अंदर मैंने गरम होने के बाद बारीक काट के लहसुन डाला है।
बारीक कटे हुए लहसुन का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो गरम तेल के अंदर वो डाल दिया है और आधा छोटा चम्मच मैंने इसके अंदर हींग डाली है, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से गोल्डन होने के बाद तुरंत ही मैंने इसमें डाल दिया है। तो ढाबे में या रेस्टोरेंट में इसी तरह से दाल बनाते हैं, स्मोकी फ्लेवर लाते हैं, तो ये ही उनका सीक्रेट है। इस तरह से मैंने अच्छे से तड़का लगा दिया है। हमारी सुपर से ऊपर daal fry बन के तैयार है। फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much friends.